तुमने तो इतनी ज़ादा होली खैल लिया जैसे लग रहा है तुम्हें किसी ने होली खेलाया नहीं है तुम्हें किसी में रंग में फेक दिया है मुझे तो ऐसा ही लग रहा है और हमें देखो हमें तो अभी तक कोई रंग नहीं लगा पाया आखिर तुम्हारी ये हालत कैसे हुई जड़ा बताओ हमें और अभी तो सिर्फ दो ही बज रहे हैं और ये सब सुनकर सान गुली से बलता है अरे गुली मुझे होली बहुत ही जड़ा पसंद है इसलिए मैं रास्ते में आ रहा था तभी लोगों ने मेरे उपर रंग फिकना चालू कर दिया और मैं इतना भीग गया और मेरी स्कूटर भी भीग चुकी है और अभी तुम लोग पता नहीं कैसे बज गए हो ये तो मैं नहीं जानता लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है रंग में भीग कर योकी अभी गर्मी बहुत है हो और रंग में भीगने की वज़े से मुझे एकदम भी गर्मी नहीं लग रहे है और ये सुनकर बुली सौन से बलता है अगर ऐसी बात है तो हम तुमें चैलेंज देते हैं तुम हमें रंग लगा कर दिखाओ हमें सुबा से कोई भी रंग नहीं लगा पाया है हमारे घर बहुत सारे लोग आया थे हमें रंग लगाने लेकिन हम दरवाजा बन करके घर में चुपे हुए थे और ये सुनकर फाग लग सरा नाच में लग चाता है ये नोग देख कर गुली गुली को काभी लड़ा है असी आ रही होती है और तभी गुली सॉन से बलता है रहे सॉन तुम इतना नाच क्यों रहा है उसमें नाचने वाली कौन सी बात है अभी नाच तो तब होगा जब बाबा यहां पर आएंगे तो हम लोग जम पर नाचेंगे और ये सुनकर रंग तो तुम हमें लगाना ही पाओगे क्योंकि कि कोई तुम्हें पहचानी नहीं पाएगा कि तुम्हें कि तुम गुली हो भी या भी नहीं अब देखो मैं तुम्हें अभी कैसे रंग लगाता हूँ और ये सुनकर गुली सान का मज़ा पुडाते हुए सान से बोलता है अच्छा ऐसी बाते तो लगा कर दिखाओ तुम मु गुली की ये बास सुनकर सौन गुली से बलता है नहीं गुली तुम लोग मुझे रंग जरूर लगाना क्योंकि मुझे होली खेलना बहुत ज़रा पसंद है और कोई मुझे रंग लगा ये मुझे और भी ज़रा पसंद है और अब ये लो मैं तुम्हें रंग लगा कर मानूं लगता है रौट को भी गुली बुली ने अपने घर पोड़ाया लेकिन यह तो रॉट सिदेंस जेशन भी उतार है रॉट तो पुरा रंग में भीग चुका है जेशन जैसे रॉट की जीथ उतारता यह वह गुली बुली से बलता की गुली बुली आज मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूँगा तुम लोग मुझे बार बार परिसान करते हो और आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा और आज तो यहां पर बाबा भी नहीं है आज तुम लोग मुझे नहीं बस सकते होली के दिन तुम लोग की होली खराब हो जाएगी अब मनने के लिए तैयार हो जाओ तुम लोग अब तुम्हारा टाइम खतम हो चुका है और यह सुनकर गुली काफी गुस्से से जेसन से बोलता है अरे जेसन हम लोग तुम्हें परिसान नहीं करते तुम हमें हमें परिसान करने आजा ठी हम लोग जो भी कोही अच्छा काम करने जाते हैं तुम हमारे काम के बीच में आ जाते और इधरहीः बात हमें खतम करने की तो बहुत चुम से हो नहीं पाएगा क्यों कि हमने बड़े बेगा है कि तुमस्त संब्सक्राइब अगर बाबा Allee यहां तो मेरे तो लग जाएंगे वाट इतना सोच जेशन गुली से बुल्ली से बलता है ठीक है गुली-बुली मैं तुम लोगों के साथ वाली खेलने के तैयार हूँ लेकिन कोई मेरा मजाक नहीं उडाएगा और यह सुनकर गुली-जेशन बलता ठीक है कोई भी तम्हारा म काम नहीं करूंगा और इसके बाद जेसन और गुली बुली के पास जाने लगते हैं और वह लोग गुली बुली के पास आकर खड़े हो जाते हैं और इसके बाद यह लोग बाबा के आने का अजजार करने लगते हैं लेकिन तभी गुली बुली सौन और रॉट के दिमाग में सब Chingy एक आड़ि आता है यह लोग सोचतें कि Jason को ores ने रंग लगा नहीं चलो अब इसे भी रंग लगा दिया जाए यहीं सूच कर यह करा यह लोग जैसन की तरफ गुशे से गुणरे लगते साथ जेसन को मार मार कर रंग लगाने वाले हैं यह लोग जपट परते हैं जेसन को रंग लगा देते हैं अब जेसन की तो बाद लग चुई है अरे यह क्या जेसन तो पूरा जोकर लग रहा है लेकिन तभी जेसन गुली गुली को सारा कट्जवर बठाता है कि वह चारों लोग कौन है उन चारों को अभी तो तुम लोग उने नहीं बुलाया है और यह सब देखकर गुली बुली सान और उस तरफ को देखने लगते हैं और यह लोग को कुछ ऐसा दिखता है जिसे देखकर यह लोग काफी जड़ा डर जाते हैं और यह क्या ये तो सारे क्रिमिनल्स हैं ग्रीन, पर्पल, यलो और रैड क्रिमिनल्स यहां पर क्या कर रहे हैं और तभी परपल क्रिमनल गुली बुली सान और और से बोलता है आज हम तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं हम लोगों ने काफी लोगों की होली खराब की है और तुम लोग भी होली खेल रहे हो अब तुम लोगों को हम मार डेंगे क्योंकि हम लोगों ने अभी तक जिन लोगों की होली खराफ किया, उन लोगों को हमने जिन्दा नहीं छोड़ा है, हम लोगों ने उन लोगों को जिन्दा ही मात दिया है, और उन लोगों को जमीन में दफनाया भी नहीं है, उन लोगों को उपर थूप कर आ रहे हैं हम लोग और ये सब सुनकर Red criminal हसते हुए गुली बुली से अपने style में बलता है कि हाँ इसकी बात सही है अब तुम लोगों को मरना ही होगा अब तुम लोगों को हमसे कोई नहीं बचा सकता ये सुनकर Son उन लोगों से बलता है ऐसा मत करो अगर ऐसा तुम लोगों ने हमारे साथ किया तो हमारे साथ एक बाबा है वो आते ही होंगे वो तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं और इसके बाद गुली भी इन लोगों से बलता है हाँ हमारे बाबा तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं वो काफे दर ताकतवर हैं और ये सब सुनकर परपल क्रिमनल भड़क जाता है और वो इन लोगों से बलता है कौन है वो बाबा जरूर वो कोई बुड़ा ही होगा और उस बुड़े से हम लोग नहीं डरते बुड़ा हमारा क्या बिगाड़ेगा बोध उसकी तो एज ही नहीं हम लोगों से लड़ने की और हम लोग चाहर हैं वो अकेला हमारा क्या उखाड लेका उसके पास बंदूके भी हैं उसके पास तो कुछ नहीं है वो हमारा कुछ नहीं उखाड सकता और तभी गुली दूसरी तरफ देखता है और उसे कुछ दिखाई देजा जिसे देखकर वो काफी दर खुछ हो जाता है वो देख जिराव आप बाबा ने हातो ही चाए चारो कीमन को भेर कर दिया और उन चारो कीमन कर लगते है और इसके बार बाबा बुली बाबा को समझाता है वाबा आठ जेसन हम लोगों के साथ घोली कहलने आया इससे कृप्या माफ़ कर दिजिए अब हमें अमारे से कोई भी दूसमनी नहीं रखेगा और ये सुनकर बाबा गोली संपोने है आप चलो डांस किया गए और इसके बाद गोली बुली बाबा को भी लिघा अनने लग देता है तो दोस्तों अगर आप इसको ये वीडियो पसंड आए तो इस वीडियो को अभी जैपिताइश कर दीजे durch आपिक आपिक आप साइब कर दिए